हाई दोस्तों कैसे हैं उमेद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे मैं मुहमद मुक्तार आप सब के सामने हाजिर हो चुका हूँ एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ और यह वीडियो आप सब के लिए पेहद ही यूसपूल होने वाला है तो दोस्तों आज हम इस वी आज हम इस वीडियो में आपको वो सब चीजे बताने वाले हैं साइद इसके बारे में आज से पहले आपको जानकारी नहीं होंगे यदि आप सरकारी करमचारी हैं तो आपको ये वीडियो बिना इसकिप किये इन तक जरूर देखना चाहिए क्योंकि इसमें हम वो सब चीजें बताने वाले हैं जिसको सुनकर आप दंग रह जाएंगे या फिर कहें आपके जानकारे में इजाफ़ा होगा तो इस वीडियो में जो जिस चीज पर हम चर्चा करने वाले हैं वो है पे मैट्रिक्स यानि हम आप जो कर्मचारी को वासिक वेतन वृद्धी मिलता है उस पर आज हम चर्चा करने वाले हैं इसमें वो सब चीजें उस पर मैंने ध्यान देने का प्रयास किया है जिस पर सायद आज से पहले आप ध्यान नहीं देते थे वो आपकी आखे खोलने वाली या वीडियो ह होने वाली है तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को अभी तक साथ पे कमिशन आ चुका है साथ में पे कमिशन के बारे में जैसा कि हम आप जानता है कि फर्स्ट जन्वरी 2016 को लाग हुआ है और इसके साथ ही पूरे देश लिवल में यह कमिशन लाग हो चुका है तो जाओ देखें पहली बात तो यह समझना है कि इसमें टोटल लेवल बनाए गया है आपको लेवल के हिसाब से लेवल वान लेवल टू लेवल फिरी इस तरह करके टोटल अठारह लेवल है यहां तक तो कोई नई बाते हम बताने वाले नहीं है लेकिन इसी लेवल से आपको बहुत सारी confusion उत्पन होता है वो देखिए अगर आपसे पूछा जाएंगे इस पे कमिशन में कितना लेवल है तो आप जट से कह देंगे अठारा लेवल है अठारा लेवल तो है लेकिन आप अगर गौर करेंगे तो देखिए यहां पर हमने रेट कलर में लिख रखा है कि एक रेट कलर में देख रहा है एक गजट नंगजटेड और दूसरा देख रहा है गजटेड यहीं पर पहला सवाल होता है बहुत सारे करमचारी के confusion में होता है कि कौन सा करमचारी गजटेड होता है और कौन सा करमचारी नंगजटेड होता है अगर होता भी है तो क्यूं होता ह तो यह सवाल लाजमी है, हम जयसे छोटे करमचारी को यह सवाठे जरूर जाने चाहिए. नन्ट गजटेट और गजटेट में सीधा सा और छोटा सा अंतर यह है, कि नन्ट गजटेट को पहली तो जान लेदे उसको और राजपतृत कहा जाता है, और gadgeted को राजपत्रित कहा जाता है जिनको gadgeted के उपाधी मिल जाती है उनके लिए फक्र की बात होती है खुद पे गर्व होने जैसा अनुभव होता है अब दिखें राजपत्रित वैसे कर्मचारी को कहा जाता है जिनकी नियुक्ति भारा सरकार के राजपत्र के द्वारा होता है है न बहुत मज़े की बाद तो इसमें जो है कि क्लास B, क्लास A जैसे कर्मचारी की नियुक्ती होती है simple, ठीक है तो वैसे कर्मचारी जिसके नियुक्ती भारव सरकार गजट के द्वारा करती है तो वो राजपत्रित कर्मचारी हो गया और उसके अलावे जो indirectly अन्यमाध्यम से जिनके न्यूक्ति होती है उसको आराजपत्रित यानि नंगजटेत कर्मचारी कहा जाता है तो वीद करते हैं अगर अश्ट्रिट लेवल की बात की जाए तो राजपत्र के अलावे यानि राजपत्र को छोड़कर किसी अन्यमाध्यम से अगर किसी की न्यूक्ति हो रही है तो उसे अर राजपत्रित यानि नंगजटेत इंप्लोई का जाता है पहली बाद अब इन दोनों का सिंपल सा मतलब है बीच में एक लकेर खीज दे गई एक से नौ तक आराजपत्रित करमचारी आएंगे और दस से लेकर अठारा तक राजपत्रित करमचारी आएंगे यहां तक कोई दिकत है अगर संख्या किसा आप से देखा जाए तो नौ ल अची अची ल सकता है और धिकतम अधितर हाजार दाना और भाद करतिंट करातों कैसे अगर में पमेंन देखिआ था मिलता है लिकिन एक तो बीर जिस पर कोई increment नहीं लगता है और वो है लेवल 17 और लेवल 18 में इसलिए यहाँ फे लिखे हैं हमने लिखा fix यानि दो लेवल ऐसा है जिस पर कोई increment नहीं लगता है यानि उसको fix कर दिया गया है लेवल 17 में सबा 2 लाख रुपे जो basic होगा वो वही रह जाएगा retirement तक और लेवल 18 में basic पे 5 लाख ने धारित किया गया है और वो वहीं तक रहेगा उसको DA मिलेगा हर कुछ मिलेगा लेकिन उसको increment नहीं मिलेगा तो ये दूसरी महतुपूर्ण बात है हमने जाना तो पहला इसी लेवल में ये जो number आपको दिख रहा है इसमें से एक महतुपूर्ण बात है आपने क्या देखा लाश्ट का जो दो लेवल है वो fix लेवल के नाम से जाना जाता है यानि उसमें increment नहीं लगता है यहां तक वो दिख करते हैं अब देखिए पहली बात है और भी चीज़े आपने क्या देखा अधित्तम basic पे धायलाग तक है अब देखिए कि क्या आप सब को लेवल के नाम स दो और उसके अलावे gadget के लिए भी की जा रही है देख रहे हैं अब जो यह मैंने यहां से यहां तक यह लेवल 14 तक जो होता है उसको पे लेवल के नाम से पुकारा जाता है लेवल 1 से लेकर 14 तक यानि टोटल अगर देखा जाए तो 15 लेवल इसमें आता है 15 लेवल के कर्म को पे लेवल मिलता है यानि वेतन लेवल मिलता है ठीक है यानि मैं इसमें वेतन की बात कर रहूं कितने तरह का वेतन होता है सिवंद पे कमिशन के हिसाब से तो सिवंद पे कमिशन के हिसाब से चार तरह का वेतन है पहला हो गया पे लेवल यानि वेतन लेवल और उसके बा कहा जाता है उच्छ वेतनमान के नाम से जाना जाता है अगर आप विभागे परिशाओं की तयारी कर रहे हैं खास करके ग्रूप B लेवल की परिशा की तयारी कर रहे हैं तो आपको यह सब बाते जुरूर जानी चाहिए यानि उच्छ वेतनमान का जो लेवल होता है वो क्या अलग तरह का यह वेतनमान है, यानि 17 को Apex वेतनमान के नाम से जाना जाता है वही लेवल 18 का जो वेतनमान है केंदर ये सचीव अस्तr का वेतनमान, यानि रभीनेट मंदरी होता है, उसके अधिन जो सेकरेटरी होता है, सचीव होता है, तो इसमें जो है लेवल 18 में उसी सेक्रेटरी उसी सचीव के वेतन के बराबरिंग के वेतन ने धारिद किया गया है तो किलियर है चार तरह का वेतन है वेतन लेवल उच्च वेतनमान एपेक्स वेतनमान और केंडरे सचीवस्तर का वेतनमान यहां तक कोई दिक्त है, चार तरह कर्मेतन है, अब देखें कि आगे जो हमें जानने वाली बाते हैं, जैसे कि कितने ग्रूप के कर्मचारी होते हैं, खासकर अगर सेंटरल गॉब्मेंट की बात की जाए, यह मेरा जो बेस है, वो सेंटरल गॉब्मेंट के बेस पर है, राज पे भी confusion होता है ग्रूप को लेकर कि किस ग्रूप को minimum और maximum कितना pay मिलता है तो देख लेजिए सिवत पे commission के हिसाब से करनचारी चार्ड भागों में बाटा गया है ग्रूप D, ग्रूप C, ग्रूप B और ग्रूप A ठीक है अधिकतम ग्रूप A हो गिया और नियूनितम ग्रूप D हो गिया ग्रूप D यानि लेवल 1 यानि अगर grade पे के हिसाब से देखा जाए तो 1800 grade में जो करनी होता है उसको group D के नाम से जाना जाता है अब देखे होता क्या है कि जैसे आप level 2 में जाते हैं level 2 से आपकी सुरुवात group C में होने लगती है अगर grade पे की बात की जाए 1900 grade से आप level group C में माने जाते हैं अब रही बात अगर विभाजी परिशाओं से आप group C में यानि D से अगर C में जाना चाहते हैं तो आपको कम से कम 3 वर्स group D में रहना होगा तब आप group C में जाने के योग्य हो जाएंगे और उसके बात जब group C में आप जाते हैं यानि level 2 से आगे बढ़ना है आपको कम से कम 2 साल तो रहना ही चाहिए तो यह भी चीज़े आपको objective में पूछ सकता है कि group D से group C में जाने के लिए आपको कितना service योगिता होना चाहिए service qualification होना चाहिए 3 साल और group C में यदि आप चल गए तो आगे बढ़ने के लिए जो है कि 2 साल काफी है अब देखे एक जो मझेदार बात मैं बताऊं जिसे लेवल 1 को 1800 ग्रेट के नाम से जाना जाता है उसी तरह यहां पर आप देखिए यह लेवल 9 और लेवल 10 यहां भी बहुत confusion वाली बात होती है लेवल 9 को भी 500 ग्रेट के नाम से जाना जाता है और लेवल 10 को भी चववन सो ग्रेट के नाम से जाना जाता है अब आप तंफ्यू जोंगे अगर विस्वास नहीं है तो सेवन पे कमिशन का पे मैट्रिक्स आप डाउनलोड कीजिए चाहे अगर आपके पास है तो उसमें देखिए आप इन दोनों का जो ग्रेट पे देखें लेकिन उसके वेतन में अंतर होता है चवन सो जो लेवल 9 है उसका अगर वर्तमार में सिवन पे कमिशन के हिसाब से अगर बेसिक देखेंगे तो उनका तिरपन हजार एक सो है मीनीमम बेसिक पे वहीं ग्रेट पे चवन सो और लेवल 10 में ज़दी आप जाएंगे जिसमें त लेवल 9 तक वो नन गजटेटेर होता है, जैसे ही लेवल 10 में पौँचता है, वो गजटेर हो जाता है, यानि चोवनसो ग्रेड वाला जो है, वो गजटेर में भी है और नन गजटेर में भी है, तो अगर आपसे पुझा जाए कि नन गजटेर इमप्लोई का अधिकतम बेतन क जाता है चोंवन सो ग्रेब में उसका 56,100 हो जाता है तो ये भी मज़ेदार बात अब हम यहां पे बात करें से लेख लेकर बारव कर लेजेए सुधार कर लेजिए लेवल नो तक वह ग्रुप सी में और जैसे वह गजटेट जाता है वो लेबल दस से लेबल बारव को लेवल में आता है उसके बाद लेवल 13 से लेवल 18 तक यानि यहां से लेकर यहां तक वह ग्रूप A में माना जाता है अब देखिए कि सिर्वंत पे कमिशन में और में ध्यान देने वारे बात है जो अकसर लोग इसमें ध्यान नहीं देते हैं वो यह कि जो इसका जो पे स्ट्र कर सकता है इस तरह पे मैट्रिक्स बनाए गया है चाहे लेवल 1 हो या लेवल 10 हो उसमें आदमी अधिक्तम 40 वर्स तक नौकरी कर सकते हैं उसके बाद जैसे आप कहुंचते हैं लेवल 11 में आदमी 49 साल तक नौकरी कर सकते हैं जैसे आगे बढ़ते हैं आपका एज कम होता जा रहा है यानि लेवल 11 में आप 49 साल तक अधिकतम नौकरी कर सकते हैं उसी तरह लेवल 12 में आप 34 साल तक नौकरी कर सकते हैं उसी तरह जैसे आगे बढ़ते हैं लेवल 13 में 20 स यहने अगर आप इस साल के लोग आएंगे तो यह थे दोस्तों आप में एको से हैं तो उमीद करता हूँ कि यह वीडियो आपको इंट्रिस्टिंग लगा होगा और ग्यानवर्धक में लगा होगा तो ऐसे ग्यानवर्धक वीडियो हम आपके लिए लेकर आते रहते हैं तो आपसे निवेदन है कि अगर आप पहली बार चैनल पर पता रहे तो चैनल को सब्सक् कर रहे हैं थोड़ा आप मेहनत कीजिए तो चलिए मिलता है कि अन्य वीडियो में अन्य महत्वपुल्न टॉपी के साथ तब तक के लिए खुश रहे आबाद रहे जिन नगी में आगे बढ़िये जैहिंद जैभावाद